हेलो एवरीवन, आज है 30 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे IT sector से जुड़ी हुई दो कंपनियों के बारे में और दोनों का जो प्राइस है वो सेम है, ऑलमोस्ट सेम है, बिल्कुल सेम नहीं, ऑलमोस्ट सेम है। एक है HCL Technologies 1080 का शेयर है और दूसरा है भैया हैप्पीएस्ट माइंड 1160 रुपए का ये शेयर है। और वीडियो में हम इन दोनों ही कंपनी के बारे में बातचीत करेंगे कि खरीदारी के मौके यहाँ पर है कि नहीं और चल क्या रहा है। देखो HCL तो भैया दिग्गज कंपनी है, बहुत बड़ी कंपनी है ये, और हैप्पीएस्ट माइंड अगर देखें तो उतनी बड़ी कंपनी नहीं है, लेकिन फिर भी भैया इसने भी बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी थी पिछले कुछ महीनों में, लेकिन अभी अगर देखा जाए तो ठंडा पड़ के बैठा हुआ है। तो दोनों के बारे में बातचीत करेंगे कि मौके हैं कि नहीं और है तो कहाँ पर है। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो शुरुआत करते हैं HCL Tech के साथ। 1080 का शेयर है और भयंकर गिरावट है पिछले एक महीने में, ये टूटा है, लगातार टूटा है। ये थोड़ा सा भी इसने कोशिश करा ऊपर उठने का, ये उससे ज़्यादा टूट गया। ये आप देखेंगे भैया फ्री फॉल है, ये 1350 रुपये से टूटकर 1080 पे आ चुका है। ये 15 से 16% की गिरावट है। और सिर्फ ऐसा नहीं कि HCL में ही गिरावट है, सभी IT कंपनियों का यही हाल है, जो बड़ी कंपनियां हैं उनका यही हाल है और सब में गिरावट है। थोड़ी ऊपर नीचे होगी लेकिन गिरावट सब में है, ठीक है। HCL Tech की बात करें तो एक साल में, पिछले एक साल में HCL Technology में अगर ग्रोथ वाइज देखें तो सिर्फ 15% से 16% का ग्रोथ है। अगर आपने लॉन्ग टर्म में यहाँ पर खरीदारी करी होती एक साल पहले तो आपको सिर्फ 16% के आसपास का ग्रोथ मिल रहा होता। बीच में ज़रूर ये बहुत बड़ा ग्रोथ दिखा दिया था इसने, ठीक है। लेकिन अगर देखा जाए तो एक चीज़ ये भी है कि भले ही 16% का एक साल में ग्रोथ दिया है, लेकिन डिविडेंड भी अगर हम काउंट करें तो अच्छा डिविडेंड भी पे किया है। तो यहाँ पर डिविडेंड को अगर हम काउंट कर लेंगे तो ये जो ग्रोथ है ये 20% के आसपास चला जाएगा, ठीक है। लॉन्ग टर्म में पैसा बना है, 10 साल का अगर आप ग्राफ लोगे, देखो ये धीरे धीरे चलने वाले शेयर्स है, ठीक है। और जब भी टूटते हैं खरीदारी के मौके आते हैं और खरीदारी देखने को मिलती है। लॉन्ग टर्म का शेयर है, देखो तेजी आई, टूटा ये, ठीक है, लंबा वक्त बिताया इसने ये लेवल पर, लेकिन दोबारा धीरे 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 भागने की कोशिश करी, टूटा ये कोरोना काल में और एकदम से फट गया। और सभी IT company का यही हाल था, ठीक है। कोरोना काल में जितनी भी कंपनियां टूटी थी IT company, सिर्फ IT company नहीं सभी कंपनियों का यही हाल था। जितना टूटा उससे दो गुना बाउंस बैक किया था सबने कोरोना काल में। यहाँ पर देखें तो लार्ज कैप शेयर है, 3 लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, वॉल्यूम 76 लाख के आसपास है। बड़ी क्वांटिटी में शेयर अभी भी इसके ट्रेड हो रहे हैं, क्योंकि क्योंकि सबको पता है कि देखो लॉन्ग टर्म का बेहतरीन शेयर है, इसमें कोई शक की बात नहीं है। टूटेगा खरीदारी के मौके होंगे। जो शॉर्ट टर्म के निवेशक है, डेफिनेटली जो लोग नए होते हैं मार्केट में वो पैनिक कर जाते हैं और बेचना शुरू कर देते हैं ऐसी हालतों में। लेकिन जो लॉन्ग टर्म के हैं उनको पता है कि भैया मौके हैं इस लेवल पर, जब भी मार्केट टूटता है वो लोग खरीदारी करते हैं लॉन्ग टर्म के लिए।
प्रमोटर के पास 43.87% की होल्डिंग है, 20.43% की होल्डिंग एफआईएस के पास है, 8.95 म्यूचुअल फंड, 4.44 इंश्योरेंस कंपनी के पास है। एफआईएस ने बिकवाली करी है, लेकिन दूसरी तरफ म्यूचुअल फंड और इंश्योरेंस कंपनी ने यहाँ पर खरीदारी भी करी है। डिविडेंड ये आपको अच्छा पे कर रहा है। अगर मैं आपको यहाँ पर दिखाने की कोशिश करूँ तो उससे पहले बेचने की सलाह कोई नहीं दे रहा अकॉर्डिंग टू मनी कंट्रोल यूजर। हर कोई कहता है खरीदो, मैं भी कहूँगा कि भैया बेचने की गलती मत करना इस लेवल पर, ये खरीदारी के मौके हैं, ठीक है। जब भी टूटेगा खरीदारी के मौके, और, और अभी जो लेवल है वो अट्रैक्टिव लेवल है मेरे हिसाब से। जो बड़े-बड़े ब्रोकरेज फर्म है उनकी कमेंट्री अगर आप देखोगे तो 1400, 1500, 1600 तक के टारगेट आपको देखने को मिल रहे हैं। चाहे वो जियो जीत हो, चाहे वो आईसीआईसीआई डायरेक्ट हो, चाहे वो एमकी ग्लोबल हो, आनंद राठी हो या मोतीलाल ओसवाल हो, हर कोई कहता है कि देखो यार बहुत ऊपर जाने वाला है, 1600 रुपये तक तो जाएगा, 1500 1600 रुपये के आसपास ये ज़रूर जाएगा। रेवेन्यू लेंगे लगातार बढ़ रहे हैं, 75,000 करोड़ के आसपास इनके रेवेन्यू है। कोरोना काल में भी इन्होंने अच्छा रेवेन्यू कमाया। और इवन प्रॉफिट्स की बात करें तो प्रॉफिट भी भैया अब तक की सबसे हाईएस्ट है, 11,170 करोड़ के आसपास का इन्होंने प्रॉफिट कमाया है। तो प्रॉफिट शानदार, रेवेन्यू शानदार। और अभी इवन जो इस क्वार्टर के भी जो आए हैं, इस फाइनेंशियल ईयर के भी जो आए हैं प्रॉफिट्स, 2022 की बात करो, अगेन फाइनेंशियल ईयर की बात कर रहा हूँ, तो वो भी 3,500 3,300 करोड़ तक के प्रॉफिट्स हैं इनके सिर्फ, वो भी एक फाइनेंशियल ईयर में। तो ये और बढ़ेगा अभी इनके जो प्रॉफिट है वो कम से कम 12,000 करोड़ के ऊपर जाने वाला है। 2022 की अगर मैं बात करूँ, 12,000 करोड़ से भी ज़्यादा का प्रॉफिट कंपनी कमाने वाली है, जो अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट दोबारा होगा पिछले साल के मुकाबले भी। खरीदारी का करने का सही मौका है क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है और सस्ता है अभी ये। 26 का इसका पी है, जबकि सेक्टर पी 37 का है। 75% एनालिस्ट आपको खरीदारी करने की सलाह यहाँ पर आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। तो देखो यार, पहली चीज़ तो मेरी ये कमेंट्री रहेगी कि ये जब भी टूटेगा खरीदारी के मौके हैं, और मैं हमेशा कहता हूँ मैं यहाँ पर लॉन्ग टर्म का पर्सपेक्टिव बना के चलूँगा, क्योंकि अगर मैं यहाँ पर ये चीज़ देखूँ तो लॉन्ग टर्म में पैसा पहली चीज़ बना तो है, और इन्होंने डिविडेंड भी बहुत अच्छा पे किया है। 2021 में 5 बार ये डिविडेंड पे कर चुका है, वो भी काफ़ी बढ़िया डिविडेंड। 2022 में अगर देखें तो डिविडेंड दोबारा मिलने वाला है, ठीक है। तो कंपनी साल में 5 बार तो डिविडेंड पे करती है। बोनस की बात करें तो वो भी अच्छा है, 2019 में पे किया था 15, 2 और 6 में इन्होंने बोनस भी दिया हुआ है। तो अच्छा बोनस और डिविडेंड पेइंग शेयर। देखो आईटी सेक्टर में अभी थोड़ी सी दिक्कत ज़रूर है, ये जो रेजिग्नेशन वाला मामला चल रहा है वो डेफिनेटली ज़्यादा इनके लिए थोड़ा सा दिक्कत वाला है, लेकिन अभी कंपनी खुद इस चीज़ को टैकल भी कर रही है, जो हायरिंग से वो ज़्यादा कर रही है, क्योंकि ताकि अगर कोई लोग चले भी जाए तो काम ना रुके इनका। तो हायरिंग ज़्यादा करी, ज़्यादा फ्रेशर्स को भी हायर करे, एक्सपीरियंस लोगों को भी हायर हायरिंग हो ही रही है आईटी सेक्टर में। तो ये देखो, ये जो गिरावट वाला माहौल है ये मेरे हिसाब से खरीदारी का मौका होगा। जब भी टूटेगा खरीदारी के मौके होंगे यहाँ पर। तो HCL Tech खरीदारी करी है, बने रहो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए। दूसरा है हैप्पीएस्ट माइंड। देखो ये एक हज़ार एक सौ चालीस रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है ये शेयर। यहाँ पे थोड़ा सा प्राइस वो है, लेकिन अगर यहाँ पर देखें तो ये टूट के आया है, एक हज़ार तीन सौ रुपये से टूट कर आया है ये। यहाँ पर भी बारह परसेंट की गिरावट है। और इवन एक साल की मैं बात करूँ तो पिछले एक साल में यहाँ पर दो सौ बीस परसेंट का ग्रोथ है, उससे ज़्यादा का है। तीन सौ पैंतालीस से आप देखो एक बड़ा आग उगला इसने, पंद्रह सौ तक गया, लेकिन अब कंसोलिडेट कर रहा है ये, इवन टूट भी रहा है अब तो ये। तो पहली चीज़ तो ये कि बहुत बड़ी रफ्तार इसने पकड़ी हुई है, ठीक है। अगर मैं एचसीएल की बात करूँ तो एक साल में मुझे देखने को मिल रहा है यहाँ पर प्रॉफिट देख, एक साल में जो यहाँ पर जो रिटर्न है वो सिर्फ पंद्रह सोलह परसेंट का है, जबकि हैप्पीएस्ट माइंड में दो सौ पच्चीस परसेंट का यहाँ पर आपको सिर्फ रिटर्न एक साल में कमा कर दिया है इसने। मेरे हिसाब से जो तेज़ी आनी थी, ठीक है, वो आ चुके है। अब ये कंसोलिडेट वाला फेज है, अब ये थोड़ा टूटेगा, थोड़ा कंसोलिडेट करेगा, तो अभी मौके उतने ज़्यादा नहीं है यहाँ पर। खरीदारी के मौके यहाँ पर ज़रूर मिलेंगे, लेकिन अभी मुझे लगता है कि थोड़ा सा इंतज़ार करना चाहिए, ये थोड़ा सा और करेक्ट हो सकता है आने वाले दिनों में। हैप्पीएस्ट माइंड मिड कैप शेयर है, सत्रह हज़ार करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स की बात करें तो वॉल्यूम्स उतने ज़्यादा नहीं है। जहां हमें एचसीएल में वॉल्यूम 76 लाख के देखने को मिल रहे थे हर रोज़ के, वहां यहाँ पर जो वॉल्यूम है वो डेढ़ लाख का है, दो लाख का भी वॉल्यूम्स नहीं है। तो वॉल्यूम बहुत कम अभी यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और बिकवाली है, एफ आईज बेच रहे हैं और म्यूचुअल फंड भी बेच रहे हैं। यहाँ पर सेवन पॉइंट जीरो फाइव परसेंट की होल्डिंग six point ninety three percent है एफ आईज की, वन पॉइंट फोर्टी सेवन परसेंट की होल्डिंग one point twenty eight percent, मतलब बड़े फंड हाउसेज जो है वो प्रॉफिट बुकिंग कर रहे हैं और निकल रहे हैं यहाँ से। लेकिन जब थोड़ा और नीचे जाएगा वो दोबारा आएंगे खरीदारी करने और खरीदारी करके चले जाएंगे। हैप्पीएस्ट माइंड में देखूँ तो यहाँ पर according to money control user twenty four percent लोग कहते हैं कि बेचो और भाग जाओ, सेवेंटी सिक्स परसेंट लोग खरीदारी करने की सलाह अभी भी यहाँ पर देते हुए नजर आ रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर मैं दो हज़ार इक्कीस की बात करूँ तो इनसाइडर ट्रांजेक्शन समरी जो है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जब ये शेयर कंसोलिडेट कर रहा था, ठीक है, और महीना कौन सा था अगर वो देखूँ तो वो अगस्त का महीना था, और जब ये कंसोलिडेट कर रहा था तो भैया कंपनी के लोग बिकवाली कर रहे थे यहाँ पर। अगर आप देखो तो कंपनी के लोग, अब आठवां महीना तब ये चौदह सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा था, तब कंपनी के लोग बिकवाली कर रहे थे यहाँ पर। तो हैप्पीएस्ट माइंड में जो इनसाइडर ट्रांजेक्शन समरी जो थी एम्प्लॉयज़ कंपनी के, उन्होंने बड़ी बड़ी क्वांटिटी में शेयर बेचे थे, चाहे वो हज़ार शेयर हो, पाँच हज़ार शेयर हो, छः हज़ार शेयर हो, बेचे थे उन्होंने। और अभी अगर देखा जाए तो भैया गिरावट है ही यहाँ पर, इसमें कोई शक की बात नहीं है। हैप्पीएस्ट माइंड इनके रेवेन्यू इंक्रीजिंग मोड में है।
डेफिनेटली अच्छे रेवेन्यू है, 430 करोड़ का रेवेन्यू 760 करोड़ के आसपास है। जहाँ तक बात है प्रॉफिट्स की, वो बहुत ही शानदार है। 161 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है इनको 2021 में, और 2022 में ये जो प्रॉफिट है वो इसी के आसपास रहेगा, कोई उतना बड़ा जंप नहीं आने वाला। क्योंकि अगर जो लेटेस्ट प्रॉफिट की मैं बात करूं, अभी दिसंबर क्वार्टर के इनके रिजल्ट्स आए हैं, 49 करोड़ का इनको प्रॉफिट हुआ है, ठीक है, प्रॉफिट इनको सिर्फ 49 करोड़ का हुआ है, इससे पहले 44 करोड़ का प्रॉफिट था। तो कंपनी का जो प्रॉफिट है सालाना वो 40 से 50 करोड़ के बीच में घूम रहा है, कोई उतना बड़ा प्रॉफिट नहीं है। लेकिन फिर भी इनकी जो रेवेन्यू है वो भी 200 मतलब 250 करोड़ के आसपास देखने को मिल रहे हैं। हैप्पीएस्ट माइंड खरीदारी करने की बात करें तो भैया अकॉर्डिंग टू टिकट, मैं नहीं बोल रहा हूँ कि खरीदारी का मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। दूसरी ओर देखो इसका पी रेशियो 99 का है, 100 ही आप मान के चलो यहाँ पर, जबकि सेक्टर पी 37 का है यहाँ पर, मतलब बहुत महंगा है ये अभी भी। तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि देखो थोड़ा सा और करेक्शन आपको देखने को मिलेगा। और तब से मैं कह रहा हूँ जब से ये शेयर आपको 1500-1400 रुपये के आसपास मिल रहा था, और मैंने कहा था कि देखो करेक्शन आएगा ये, और हालांकि करेक्शन आया भी है। और भैया अभी तो भैया सभी IT country, मतलब सब, सभी IT कंपनियों में करेक्शन चल रहा है, तो ऐसे कोई नई बात नहीं है। लेकिन हाँ ये महंगा है अभी के हिसाब से। जबकि HCL की मैं बात करूँ तो HCL महंगा नहीं है, ये इसका जो वैल्यूएशन है वो महंगा नहीं है। 26 का पी है इसका HCL का, जबकि इसका पी नाइन्टी नाइन हंड्रेड के आसपास चला गया है, तो महंगा तो है, लेकिन फिर भी 100% एनालिस्ट खरीदारी करने की सलाह देते हुए नजर आ रहे हैं यहाँ पर। अब बात करें कौन बेच रहा है कौन खरीद रहा है। अगर रिटेल इन्वेस्टर्स की मैं बात करूं तो उनके पास 38% से भी ज़्यादा की होल्डिंग है, उसमें भी जो मेन रिटेल है उनके पास 26% के आसपास की है। मार्च में उनके पास जो होल्डिंग थी वो सिर्फ 18% की थी, 18% से भैया 26-27 पे आ चुके हैं, मतलब रिटेल वाले खरीद रहे हैं, म्यूचुअल फंड वाले भारी बिकवाली कर रहे हैं, भारी बिकवाली। 6.5% की होल्डिंग थी म्यूचुअल फंड के पास मार्च 2021 तक, और अभी म्यूचुअल फंड की होल्डिंग भैया 1.28% है। इतना ही नहीं, डोमेस्टिक वाले भी बेच रहे हैं, 0.61% की होल्डिंग 0.44, एफ आईज वाले भी बेच रहे हैं, 7.07% की होल्डिंग जो थी वो हो चुकी है 6.93। तो खरीद कौन रहा है? हम खरीद रहे हैं। म्यूचुअल फंड बेच रहा है, डोमेस्टिक वाले बेच रहे हैं, एफ आईज वाले बेच रहे हैं, हम खरीद रहे हैं। तो देखो मुझे लगता है कि महंगा अभी भी है, हैप्पीएस्ट माइंड कंपनी खराब नहीं है, अगेन मैं कह दूँ थोड़ा और नीचे अगर ये जाएगा तो दोबारा भैया म्यूचुअल फंड भी आ जाएंगे, एफ आईज भी आ जाएंगे और डोमेस्टिक वाले भी आ जाएंगे खरीदारी के लिए। लेकिन अभी के लिए मैं कहूँगा कि अभी यहाँ पे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हैप्पीएस्ट माइंड कंपनी अच्छी है लेकिन अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। पढ़ना है तो HCL Tech में पढ़ सकते हो, यहाँ पर डेफिनेटली कंपनी लॉन्ग टर्म के लिए बेहतर है। विप्रो पे आप फोकस कर सकते हो, इन्फोसिस पे फोकस कर सकते हो, टीसीएस पे फोकस कर सकते हो, इन्फो एज पे भी फोकस कर सकते हो। एस हैप्पीएस्ट माइंड अभी के लिए मैं कहूँगा थोड़ा सा इंतजार करिए और ज़्यादा करेक्शन का। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा, पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और हैप्पीएस्ट माइंड और HCL Tech दोनों के बारे में आप क्या सोचते हैं और दोनों में से आपको कौन सा शेयर पसंद है वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.